तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपके BSc first year first semester zoology के यूनिट फाइव को डिस्कस करने वाले हैं और आपका यूनिट फाइव है मेंडलिज्म एंड सेक्स डिटर्मिनेशन। तो इस यूनिट से आज हम सबसे पहला टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं और हमारा आज का पहला टॉपिक है बेसिक प्रिंसिपल ऑफ Hereditary. यानी कि आज के इस वीडियो में हम कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजी के बारे में डिस्कस करेंगे जो कि आपके Genetics और Hereditary से जुड़े हुए हैं। तो आज का ये वीडियो आपके लिए बड़ा ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो को ध्यान से देखिएगा और पूरा देखिएगा। तो आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो यदि हम बात करें Genetics की, the term genetics was introduced by Bateson in 1906। तो Genetics शब्द सबसे पहले 1906 में बेटसन ने दिया था। तो ये जो Genetics शब्द है वो ग्रीक शब्द gene से उत्पन्न हुआ है, जिसका अर्थ होता है टू ग्रो इनटू, यानी कि बढ़ने के लिए। तो यहाँ पर मैं आपका एक डाउट क्लियर करना चाहूँगा कि अक्सर जब भी आपसे Genetics की डिफिनीशन पूछी जाती है तो आप बताते हो कि transfer of genetic material from one generation to another generation is called genetics, यानी कि माता-पिता के गुणों का एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाना Genetics कहलाता है, अनुवांशिकता कहलाता है। तो आपको बता दें कि ये जो डेफिनेशन है Genetics की गलत है, ये जो डेफिनेशन है ये Hereditary की है। तो Genetics को हम कैसे डिफाइन करेंगे, आइए समझते हैं। The branch of biology that deal with hereditary, especially the mechanism of hereditary transmission and the variation of inherited characters among the similar or or related organism. तो आपको बता दें कि जो Genetics है यह बायोलॉजी का एक ब्रांच है जिसके अंतर्गत हम Hereditary और वेरिएशन को स्टडी करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि कैसे जो कैरेक्टर होते हैं एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में जाते हैं, चाहे वो एक जैसे ऑर्गेनिज्म हो या फिर एक दूसरे से रिलेटेड ऑर्गेनिज्म हो। तो सिंपली अगर हम Genetics को डिफाइन करना चाहें तो कुछ इस तरह से डिफाइन कर सकते हैं। Genetics is the study of hereditary and variation of inherited characters, यानी कि Genetics जिसे हम हिंदी में अनुवांशिकता कहते हैं, यह वंशागति जिसे इंग्लिश में बोलते हैं Hereditary और विभिन्नता यानी कि वेरिएशन, इन दोनों का अध्ययन है। तो अब बात आती है कि Hereditary क्या होता है, वेरिएशन क्या होता है। तो Hereditary को समझ लेते हैं। The tendency of offspring to resemble their parents is called hereditary, यानी कि कहने का मतलब है कि संतानों का माता-पिता के समान होना ही कहलाता है Hereditary. या फिर हम ऐसे भी कह सकते हैं कि माता-पिता के लक्षणों का पीढ़ी दर पीढ़ी उनकी संतानों में जाना ही कहलाता है Hereditary. अब नेक्स्ट बात आती है वेरिएशन। वेरिएशन क्या होता है? The tendency of offspring to vary from their parents is called variation. तो वेरिएशन यानी कि विभिन्नता का मतलब है कि जो संतानें होती हैं उनमें कुछ न कुछ भिन्नता होती है अपने पेरेंट्स से, यानी कि कोई भी संतान कभी भी अपने माता-पिता के समान पूरी तरह से नहीं हो सकता और यही असमानता ही कहलाती है वेरिएशन। तो जैसा कि मैंने पीछे आपको बताया था कि जो जेनेटिक शब्द है सबसे पहले बेटसन ने दिया था।
और ये एक बायोलॉजी का ब्रांच है। तो आपको बता दें कि Genetics पर सबसे पहला अध्ययन और कार्य ग्रेगर जॉन मेंडल ने किया था, इसलिए ग्रेगर जॉन मेंडल को हम बोलते हैं फादर ऑफ मॉडर्न Genetics. तो ग्रेगर जॉन मेंडल कौन थे, उन्होंने कौन से लॉ दिए, इनके एक्सपेरिमेंट क्या थे, इन सभी टॉपिक को हम आने वाले दिनों में डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो आने वाले दिनों में आपको वीडियो में बहुत सारे ऐसे टर्म दिखेंगे जिनको जानना ज़रूरी है। तो इन सभी टर्मिनोलॉजी को आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो वो सभी टर्मिनोलॉजी क्या है, आइए इनको समझते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं gene की। gene होते क्या हैं और हम gene को कैसे डिफाइन कर सकते हैं। The term gene was coined by Johnson in 1909। तो सबसे पहले gene शब्द 1909 में जॉनसन ने दिया था। तो आइए हम देखते हैं कि हम gene को कैसे डिफाइन कर सकते हैं। Gene is the hereditary determining factor and it consist of a continuous segment of DNA. तो जो gene होता है यह डीएनए का खंड है जो कि Hereditary यानी कि वंशागति को निर्धारित करता है। तो gene के द्वारा ही फिक्स होता है कि कौन से कैरेक्टर नेक्स्ट जनरेशन में जाने वाले हैं और हर एक कैरेक्टर के लिए स्पेसिफिक gene होते हैं। In eukaryotes the gene occupy in a specific position of the chromosome called locus. तो यूकैरियोटिक कोशिका में गुणसूत्र पर जहां gene पाए जाते हैं उस पोजीशन को हम बोलते हैं लोकस। कहने का मतलब है कि गुणसूत्र पर जहां gene पाया जाता है उस पोजीशन को कहते हैं लोकस और इसका प्लूरल होता है लोकाई। तो कभी-कभी प्रैक्टिकल एग्जाम में आपसे एग्जामिनर ये क्वेश्चन पूछ देता है कि लोकस क्या होता है, तो आप लोकस को इसी तरह से डिफाइन करोगे। आप बताओगे कि क्रोमोसोम पर जहां पर gene पाए जाते हैं उसी को हम बोलते हैं लोकाई। तो जैसा कि मैंने बताया था कि जो gene होते हैं वो स्पेसिफिक कैरेक्टर को कंट्रोल करते हैं। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें हाइट की, आई कलर की, हेयर कलर, तो ये सभी किसके थ्रू कंट्रोल किया जाता है? ये सभी gene के थ्रू कंट्रोल किया जाता है। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं allele की। तो allele क्या होता है? Allele are also called as allelomorph, यानी कि हम allele को एलीलोमॉर्फ भी कहते हैं। तो allele को हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं? Allele are alternating form of a gene which occupying identical loci on the homologous chromosome. तो सबसे मेन चीज़ ये है कि जो allele होते हैं वो gene के अल्टरनेटिव फॉर्म होते हैं, यानी कि gene के ही रूप होते हैं जो कि होमोलॉगस क्रोमोसोम पर एक ही लोकाई पर पाए जाते हैं। तो आइए समझते हैं कि gene और allele वास्तव में होते क्या हैं। आज मैं आपको इन दोनों से रिलेटेड जो कंफ्यूजन है उनको दूर कर दूंगा। तो जैसा कि आप अपने लेफ्ट साइड देख सकते हैं कि कैपिटल ए और स्मॉल ए लिखा है, उसके ऊपर लिखा हुआ है gene. तो यहाँ पर हम जैसे बात करते हैं आई कलर, तो आई कलर ये स्पेसिफिक gene द्वारा कंट्रोल होता है। अब ये जो कैपिटल ए और स्मॉल ए है ये दोनों क्या है, allele है। तो जो कैपिटल ए है ये ब्लू आई के लिए है और जो स्मॉल ए है ये ब्राउन आई के लिए है। तो कहने का मतलब है कि आई कलर ये कंट्रोल हो रहा है gene के द्वारा, लेकिन कौन सा कलर होगा वो डिपेंड करता है allele पर। आइए एक और एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। जैसे अगर हम बात करें हाइट की, तो ये हाइट किसके द्वारा कंट्रोल होगा? gene के द्वारा कंट्रोल होगा, यानी कि हाइट को कंट्रोल करने के लिए कोई gene होगा। अब इसके लिए allele कौन से हैं? दो allele हैं, कैपिटल टी और स्मॉल टी। तो ये जो कैपिटल टी है वो टाल के लिए है और जो स्मॉल टी है वो ड्वार्फ के लिए है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लंबाई ये एक gene के द्वारा कंट्रोल होता है, लेकिन लंबाई कैसी होगी, यानी कि लंबा होगा या बौना होगा, वो डिपेंड करता है allele पर। तो जो allele होते हैं वह gene के ही अल्टरनेटिव फॉर्म होते हैं। तो यहाँ पर आप ये भी देख सकते हैं कि जो allele होते हैं वो टू टाइप के होते हैं, एक होता है डोमिनेंट और दूसरा होता है रिसेसिव। तो जो डोमिनेंट allele होते हैं उन्हें हम कैपिटल लेटर से रिप्रेजेंट करते हैं और जो रिसेसिव allele होते हैं उन्हें हम स्मॉल लेटर से रिप्रेजेंट करते हैं। तो आइए कुछ पॉइंट हम डोमिनेंट allele और रिसेसिव allele के बारे में डिस्कस करते हैं। The dominant allele will always express phenotypically, यानी कि जो डोमिनेंट allele होते हैं वे हमेशा आपको फिनोटाइप रूप से रिप्रेजेंट करेंगे, यानी कि दृश्य रूप से हमेशा आपको दिखाई देंगे। जबकि जो रिसेसिव allele होगा वो आपको तभी दिखेगा जब डोमिनेंट allele अब्सेंट होगा। मैं आपको इस तरह समझा देता हूँ कि जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर कैपिटल टी और स्मॉल टी ये दोनों gene में रिप्रेजेंट है, लेकिन अगर हम देखें ये कौन सा कैरेक्टर हमेशा रिप्रेजेंट करेगा, कैपिटल टी स्मॉल टी एक साथ है तो ये हमेशा लंबा ही होगा, मतलब इस जनरेशन को आप देखेंगे तो आपको लंबा दिखेगा। तो यहाँ पर जो स्मॉल टी वाला कैरेक्टर वो छुपा रहेगा, लेकिन अगर स्मॉल टी स्मॉल टी दोनों एक साथ हैं तो इसमें आपको बौने वाला गुण दिखाई देगा। तो कहने का मतलब है कि अगर कैपिटल टी स्मॉल टी एक साथ है तो हमेशा आपको डोमिनेंट कैरेक्टर दिखाई देगा, रिसेसिव आपको तभी दिखेगा जब दोनों एक ही तरह के हों, या फिर हम ऐसे भी कह सकते हैं कि उसमें डोमिनेंट allele न हो। The dominant allele mask O R R suppress the expression of the recessive alleles. तो जो डोमिनेंट allele होते हैं वे क्या कहते हैं, रिसेसिव allele को छुपा देते हैं, या फिर हम ऐसे भी कह सकते हैं कि वो रिसेसिव allele के जो क्वालिटी है उनको दबा देते हैं। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं homozygous. तो homozygous और heterozygous क्या होते हैं, ये भी टर्म बार-बार आपको देखने को मिलता है। तो यदि हम बात करें homozygous की, तो homozygous is a condition in which both the member of an allele pair in the homologous chromosome are identical. तो homozygous क्या होता है? homozygous कंडीशन वह कंडीशन होता है जिस केस में जो दोनों allele पेयर हैं वो एक जैसे होते हैं, यानी कि वो आइडेंटिकल होते हैं। अब चाहे वो डोमिनेंट allele एक साथ हों या फिर रिसेसिव allele एक साथ हों, लेकिन दोनों ही एक जैसे होंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं कैपिटल टी कैपिटल टी, या फिर आप देख सकते हैं स्मॉल टी स्मॉल टी। तो ये सभी क्या है, ये सभी हैं homozygous. तो यहाँ पर मैं आपको एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बता दूं कि जो homozygous इंडिविजुअल होते हैं वो हमेशा प्योर ब्रीडिंग होते हैं, यानी कि इनकी जब भी अगली जनरेशन आती है वो हमेशा इन्हीं की तरह होती है। जैसे कि अगर हम लें कैपिटल टी कैपिटल टी, तो ये टॉल है, तो इससे उत्पन्न होने वाली जितनी भी संतानें होंगी सभी टॉल ही होंगी, क्योंकि इसमें आप देख सकते हैं केवल एक ही तरह का allele है। वहीं हम बात करें ड्वार्फ की, यानी कि स्मॉल टी स्मॉल टी की, तो इसकी जब भी कोई जनरेशन आएगी वो आएगी ड्वार्फ ही, क्योंकि इसमें एक ही तरह के allele है स्मॉल टी स्मॉल टी। तो जो भी homozygous होते हैं वो हमेशा प्योर ब्रीडिंग होते हैं। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं heterozygous की। Heterozygous is a condition in which the member of an allele pair in the homologous chromosome are not identical. तो heterozygous कंडीशन में क्या होता है, heterozygous कंडीशन में क्या होता है कि जो होमोलोगस क्रोमोसोम पर allele के पेयर होते हैं वो एक जैसे नहीं होते, एक डोमिनेंट होता है तो दूसरा होता है रिसेसिव। जैसा कि आप देख सकते हैं कैपिटल टी स्मॉल टी। तो जो heterozygous इंडिविजुअल होते हैं वो हाइब्रिड होते हैं, यानी कि ये प्योर ब्रीड नहीं होते। ये जब भी अपनी संतान उत्पन्न करेंगे इसमें जो संतानें उत्पन्न होंगी वो अलग-अलग कैरेक्टर की होंगी, या फिर हम ये ऐसे भी कह सकते हैं कि अलग-अलग प्रकार के गैमेट बनाते हैं और अलग-अलग गैमेट बनने की वजह से इनमें अलग-अलग प्रकार की संतानें उत्पन्न होती हैं। जैसे कि अगर हम बात करें, यहाँ पर देख सकते हैं कैपिटल टी स्मॉल टी, तो इससे दो ब्रीड बनेंगे, एक लंबा बनेगा और एक बौना बनेगा। क्यों बनेगा? क्योंकि आप देख सकते हैं कि इसमें दो तरह के allele हैं, कैपिटल टी और स्मॉल टी। तो जो heterozygous होते हैं ये ट्रू ब्रीडिंग नहीं होते, ये हाइब्रिड रूप होते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा Genetics की टर्मिनोलॉजी से जुड़ा हुआ आज का पहला पार्ट। अभी और भी इम्पॉर्टेंट टर्म है जिन्हें हम अगले पार्ट में डिस्कस करेंगे। तो आपको आज का पार्ट कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, और कोई भी डाउट हो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। आने वाले दिनों में आपको जूलॉजी से जुड़े हुए और भी वीडियो मिलेंगे और जूलॉजी से रिलेटेड जितने भी यूनिट हैं उनके क्वेश्चन आंसर भी मैं प्रोवाइड कराऊंगा। तो आपको बस इतना करना है कि यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना मत भूलें, ताकि जब भी मैं इस तरह की वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।